एक बहुत ही काम का चीज़ बताता हूँ कि अपने MINOR, जैसे आपका कोई सन है, डॉटर है, उसके लिए आप म्यूचुअल फंड में इन्वेस्ट कर रहे हैं तो कैसे करना है। बहुत जगह मैंने खोजा और कहीं भी अच्छे तरीके से इसको समझाया नहीं गया है, ठीक है। तो इसको मैं 2-3 पार्ट में समझाता हूँ। पहले कि पहले करना ही क्यों है, पहले MINOR के नाम पे म्यूचुअल फंड ओपन क्यों करना है, ठीक है। तो एक तो पहले जब तक आपका बच्चा 18 इयर्स का नहीं हो जाता है तब तक उसको MINOR बोलते हैं, ठीक है। तब तक वो अपना जैसे डीमेट खोल के अपने नाम से फोलियो ऐसे नहीं खोल सकता है। उसके लिए आपको गार्जियन चाहिए, गार्जियन या फिर पेरेंट जो है उसके नाम पे म्यूचुअल फंड खोल सकते हैं, ठीक है। <clears throat> 2019 में ये चीज़ इनेबल्ड हुआ था और उसके बाद उस समय थोड़े से नियम कड़े थे। उसमें नियम क्या था कि अकाउंट वगैरह होना चाहिए, अकाउंट, पैन नंबर, ये सब मैंडेटरी था। बाद में 2023 में इस चीज़ को वो किया गया है, ऐसा रूल हटा दिया गया है। तो आप बिना बच्चे का, बिना अकाउंट का, बिना पैन का, बिना आधार का आप ओपन कर सकते हैं, ठीक है। अब पहले हम आते हैं पहला क्वेश्चन नंबर 1 कि करना क्यों है। तो दो चीज़ें। अब आपको पता होगा कि LTCG में जो टैक्स है 12.5% हो गया, 12.5%। मतलब कि मान लीजिए कि जैसे आपका बच्चा आज 10 बरस का है, ठीक है, और आज से 8 साल बाद वो 18 बरस का हो जाता है। आपने एक 10 लाख रुपए का म्यूचुअल फंड आपने खोला, जो कि मान लो कि 20 लाख हो गया 8 बरस में, एक्चुअली ज़्यादा होगा, हाँ 8 बरस में मेरा मानना है कि करीब करीब 30 लाख रुपए आपका पैसा हो जाएगा। तो आपको कितना गेन हुआ, 20 लाख का गेन हुआ। अब वो 20 लाख का गेन अगर बाद में आपको बच्चे के नाम पे अगर आपको ट्रांसफ़र करना है तो आपको क्या करना पड़ेगा, आपको 30 लाख तोड़ना पड़ेगा। 30 लाख तोड़ेंगे तो उसमें क्या हुआ, 20 लाख आपका प्रॉफिट हुआ। 20 लाख पे 12.5% प्लस सेस मिला दो तो करीब करीब 15 से 16% होता है, ठीक है। तो 20 लाख का 15% आप अगर मतलब 20 लाख का 10% हो गया 2 लाख, हाँ 15% हो गया करीब करीब आपका 3 लाख रुपया। तो 3 लाख रुपया आपका ऐसे फट से चला जाता है, ठीक है। तो <clears throat> 3 lakh रुपया आपसे गवर्नमेंट ले लेगी। हाँ, अब क्यों खोलेंगे जी, यदि आपने ये म्यूचुअल फंड फोलियो बच्चे के नाम से ही खोला, जिसको आप बहुत लंबे टाइम तक कंपाउंड करना चाहते हैं, ठीक है, <clears throat> तो वो बहुत सुंदर है। तो पहला क्या हुआ कि अगर लंबे टाइम पर कंपाउंड करना है तो उसके नाम से ही चलता रहेगा, उसको तोड़ना नहीं है, ठीक है, that will continue. ये मेरा आइडिया है अपने बच्चे के लिए, तो इसलिए मैंने ऐसे ट्राई किया, ऐसे किया है मैंने। दूसरा, यदि 18 ईयर्स के बाद यदि वो तोड़ता है तो जो टैक्स इम्प्लीकेशन है केवल उसके नाम से रहेगा, ठीक है। दो, उस समय भी 12.5% ही लगेगा, ठीक है। <clears throat> <clears throat> तो एक तो हो गया इम्पॉर्टेंस, जो सबसे बड़ा इम्पॉर्टेंस जो मुझे समझ में आता है कि कैसे हम उस पैसे को कंपाउंड करें फॉर वेरी लॉन्ग टाइम, क्योंकि ultimately as a parent we are going to give all our wealth to our kids. तो ये एक बहुत अच्छा तरीका है। अब आते हैं कि इसको ओपन कैसे करना है। तभी आज के डेट में मैंने कई जगह को देखा लेकिन कहीं मेरे को कायदे से कहीं मिला नहीं। एक HDFC AMC के वेबसाइट पे जाएंगे तो वहाँ पे है खोलने का, ठीक है। आप उसमें अपना लॉगिन करो, हाँ, HDFC AMC में जैसे भी आप लॉगिन करते हो, न्यू इन्वेस्टर हो तो आप न्यू इन्वेस्टमेंट है, आपको फोलियो, आप नया फोलियो क्रिएट करके ऐसे कर सकते हैं। आप एग्जिस्टिंग हैं तो कोई भी एक फोलियो नंबर ले, फोलियो नंबर भी याद नहीं है तो उसमें ऑप्शन है to get all your folios. तो एक बार फोलियो आ गया और पैन नंबर आ गया तो आप उसमें लॉगिन कर पाते हो, ठीक है। नहीं है तो यूजर आईडी अपना पासवर्ड क्रिएट कर लो, पहले कर लिया, ठीक है। उसके बाद क्या करना है कि जब ओपन करने जाओगे, ट्रांजेक्शन करके ऊपर लास्ट टॉप में एक ट्रांजेक्शन करके बटन है, ट्रांजेक्शन आप क्लिक करोगे तो ट्रांजेक्शन में आपको दिया जाएगा कि एग्जिस्टिंग किसी फोलियो में ट्रांजेक्ट करना है, परचेज करना है, या फिर आपको <clears throat> नए फोलियो में। तब नया फोलियो सिलेक्ट करो। जो ही नया फोलियो सिलेक्ट करोगे तो उसमें रहेगा कि सेल्फ या MINOR, तो MINOR सेलेक्ट करो। जो ही आप MINOR सेलेक्ट करोगे तो नीचे आएगा सोल होल्डर। ये सबसे बड़ी इंपॉर्टेंट चीज़ है कि अगर आप MINOR के नाम पे आप खोल रहे हो म्यूचुअल फंड तो सोल होल्डर में खुलता है, मतलब ज्वाइंट नहीं होता है, वो फोलियो ज्वाइंट नहीं होता है, वो then and there वो फोलियो आपके बच्चे के नाम से डेडिकेटेड हो गया। ओके, इवेंचुअली आपको जो इसको तोड़ना भी होगा तो आज के डेट में तो पहले था उसी अकाउंट में टूटेगा, बच्चे के ही अकाउंट में टूटेगा, ठीक है। <clears throat> आज के डेट में अगर रिडेम्पशन के लिए तो उसमें दे रहा है कोई भी अकाउंट ले लेगा, तो हमने अपना ही अकाउंट नंबर डाल दिया तो उसमें भी टूट जाएगा। लेकिन <clears throat> इसको अब यहाँ से हो गया, फोलियो नंबर खुल गया। जो ही फोलियो नंबर खुल गया, आप डैशबोर्ड पे जाओ, अपने फोलियोज देखो और उसमें से सिलेक्ट करो MINOR वाला फोलियो। तो अब फोलियो नंबर खोलने में ही आपको बहुत सारी चीज़ मांगता है। एक, आपका बच्चे से रिलेशनशिप के लिए कोई डॉक्यूमेंट दो, तो जैसे बर्थ ऑफ सर्टिफिकेट हो गया जिसमें आपका नाम रहता है, बच्चे का नाम रहता है। दूसरा, यदि पासपोर्ट है बच्चे का तो बच्चे का पासपोर्ट में आपका पेरेंट का नाम होता है, तो वैसे आपको अपलोड कर सकते हैं। दूसरा, बच्चे का डेट ऑफ बर्थ के लिए होता है तो आप बर्थ सर्टिफिकेट डायरेक्टली उसमें अपलोड कर दो, वो मान्य है, ठीक है। <clears throat> तो ऐसे करके आपका फोलियो उसमें थोड़ा सा फटका डिटेल्स वगैरह मांगता है, it is not very like बहुत लिमिटेड डिटेल्स मांगता है, जब आप इजीली उसमें दे सकते हो। ऐसे आपका फोलियो नंबर खुल गया। जब फोलियो नंबर खुल गया तो फोलियो नंबर के अगेंस्ट में आप जाके परचेज कर सकते हो। जब परचेज करने जाओगे तो उसमें आपको दिखाएगा प्रॉपर कि इन्वेस्टर कौन है, तो इन्वेस्टर में आपके बच्चे का नाम आ रहा होगा।
उसके बाद आप डिटेल मांगा जाएगा, बैंक अकाउंट डिटेल्स। आप अपना बैंक अकाउंट डिटेल्स देते हो या फिर अपने बच्चे का अकाउंट डिटेल्स दे रहे हो, तो ये पहले समझो यदि बच्चे के अकाउंट डिटेल्स उसमें आप दे रहे हो तो चेक लीफ होनी चाहिए। सारे बैंक चेक लीफ नहीं देते हैं, ठीक है। जैसे ICICI में अगर आप खोलोगे तो चेक लीफ मिलता है। तो <clears throat> मैंने तो अपना ही अकाउंट नंबर डाला है, तो उसमें प्रॉपर से आपको IFSC number, check, आपका अकाउंट नंबर प्लस आपका एक क्रॉस चेक लीफ आप उसमें अटैच कर दो, ठीक है। अटैच करके तब वो आपका फोलियो नंबर ओपन करने देता है। Then and there folio number open हो जाएगा। फोलियो नंबर ओपन हो गया तो उसके बाद परचेज करना भी then and there allowed है। कोई इसमें इन्वेस्टिगेशन नहीं है कि होगा उसके बाद आपको अलाउ करेगा। तो आप जब खोलते हो तो नॉर्मली आप जाओ, सेलेक्ट करो कौन सा आपका कौन सा, तो जनरली ऐसा सेलेक्ट करो कि किस टाइप का जो म्यूचुअल फंड होगा हो चुकी वेरी वेरी लॉन्ग टर्म में थोड़ा सा रिस्की भी होना चाहिए, ठीक है। थोड़ा सा रिस्की पोर्टफोलियो होना चाहिए, फंड होना चाहिए। रिस्की इन the sense कि जहाँ पे जैसे बोला जाता है कि स्मॉल कैप ज़्यादा रिस्की है मिड कैप से, मिड कैप ज़्यादा है लार्ज कैप से। तो मैंने तो अपने बच्चे के लिए लिया है लार्ज एंड मिड कैप। वो क्यों कि there is like a good combination of mid cap and small cap also and it is stable also. तो ये लेने के बाद, हाँ, I mean I am not a adviser, मेरा पर कुछ कहीं वो नहीं है, तो मैंने जस्ट नाम ले लिया कि मैंने क्या यूज़ किया, बाकी ये कोई रिकमेंडेशन नहीं है। तो जो ही आप वो ले लोगे उसके बाद आ जाएगा कि कैसे पे करना चाहते हो, तो उसमें अपने अकाउंट नंबर डालो, इंटरनेट बैंकिंग वाला खुल जाता है, कौन सा बैंक सेलेक्ट कर लो। जैसे मान लो मैंने ICICI bank open किया तो ICICI bank का वो अपने आप उसमें इंटीग्रेटेड है, आपको दिखा देगा अपना, इसमें आप यूज़र ID डालो, पासवर्ड डालो, फिर से OTP आएगा, वैलिडेशन आएगा और then and there आपका अकाउंट परचेज हो गया। तो ये मैंने केवल HDFC में देखा, मोतीलाल में नहीं है, कोटक में मुझे नहीं दिखा, ICICI में फिर चेक नहीं किया क्योंकि I was mostly like a Kotak या फिर HDFC में चाहता था, ठीक है। कोशिश करना कि बड़े कोई I mean आप अपने एडवाइजर सलाह ले सकते हो, लेकिन कोशिश करना कि कोई बड़ा म्यूचुअल फंड AMC हो, ताकि उस लंबे टाइम में अगर 8-10 बरस के बाद आपका बच्चा मेजर होता है तब तक वो काम करे, तब तक अच्छे से काम करे वो पर्टिकुलर फंड। अब आता है कि जब बच्चा आपका MINOR से मेजर हो रहा है तो क्या करना है। तो जब भी MINOR से मेजर होगा तो आपका जो ये है कैम्स है, कैम्स में जाके ऑप्शन है MINOR टू मेजर होने पे आपको बहुत सारी डिटेल भरनी होती है कि कौन सा फोलियो उसके नाम था, उसके बाद उसके अगेंस्ट में अकाउंट नंबर देना और डिटेल देना, फिर बच्चे का KYC होगा, बच्चे का अकाउंट नंबर शुरू में नहीं था तो बच्चे के अकाउंट नंबर भी उसमें ऐड होगा। प्रॉपर जब KYC हो जाएगा तब उसका जो फोलियो है ऑटोमेटिकली आपके बच्चे के नाम पे चला जाएगा, ठीक है। और उसको ब्रेक नहीं करना पड़ा, ठीक है। अब ऐसा नहीं कि 12.5% आपने दिया उसके बाद आपने चालू किया, तो यही उसकी सबसे बड़ी ब्यूटी है, इसी के लिए रीजन मैं ओपन किया। Thank you, hope ये आपको इम्पोर्टेंट लगा। मैं काफ़ी खोजा था, नहीं मिला था, तब मैं यहाँ पे खोज के तब मैं करके तब ये मैं आपको एग्जाम्पल दिया। Thank you.